तो friends, welcome to our channel Granthicaroutlander. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसा एक्साइटिंग प्रोजेक्ट जो कि हमने अपने वर्कशॉप में किया है, एक ब्लू Ecosport जिसे हम करने वाले हैं ब्रिलियंट ब्लैक कलर में फुल ऑन कलर। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उस कलर के बिफोर से लेके लास्ट तक की सारी प्रोसेस कैसी रही और हमारा एक्सपीरियंस कैसा रहा इस गाड़ी के साथ, वो भी शेयर करेंगे आपके साथ। तो टाइम को बिना गवाए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट प्रोसेस होती है प्रिपरेशन की, क्योंकि हमें जो भी पैनल में या जिस भी जगह पर हमें काम करना होता है उसका प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करना होता है, जिसके लिए हमें यूज़ आते हैं सैंड पेपर्स, जो कि एक अच्छे ग्रेड के सैंड पेपर्स होने चाहिए, एक masking paper, primer, surfacer, paint, clear coat, masking tape. ये सारी चीज़ें हमारे पास एक बहुत अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए जो कि हम अपने वर्कशॉप में यूज़ करते हैं, जिससे हमारा जो एंड फिनिश है वो काफ़ी अच्छा आए। कई बारी जब हम बाहर से कलर कराते हैं तो क्या होता है, अब हमारे जो सरफेस है उसमें सैंडिंग नहीं होती। सैंडिंग ना होने के कारण क्या होता है, सरफेस में जो कलर होता है वो काफ़ी मोटा होता है, जिसके कारण हमारा जो सरफेस है वो काफ़ी इंडोलेशन दिखती है। तो वो इंडोलेशन को अलग करने के लिए सैंड पेपर से सैंड करना होता है, और वो जो सैंड पेपर होता है वो फाइन ग्रेड का यूज़ करना होता है, क्योंकि फाइन ग्रेड का सैंड पेपर यूज़ करने से हमारा जो सरफेस है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा, और स्मूथ जब हो जाएगा तो हमारा जो पेंट है जिसको हम स्प्रे करेंगे वो उस सरफेस में काफ़ी अच्छा स्टिक करेगा, जिससे हमारा जो पेंट है वो निकलेगा नहीं। जो एक सही प्रोसेस होती है, जो एक राइट प्रोसेस होती है हमारे सरफेस की।
इसके बाद हम एक बेस कोट करते हैं। बेस कोट जो होता है वो प्रॉपरली इसीलिए किया जाता है क्योंकि जो हम लास्ट में कलर करना चाहते हैं, जो बाहर का कलर है उसमें किसी भी प्रकार का फीकापन ना आए, इसलिए हमें बेस कोट काफ़ी अच्छा करना होता है। ये एक महत्वपूर्ण प्रोसेस है। हर गाड़ी में ट्रिम्स होती हैं, प्लास्टिक एरियाज होते हैं, ग्लास होते हैं, तो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है मास्किंग। एक्चुअली में मास्किंग क्यों करना होता है इस बारे में बात करते हैं। तो एक्चुअली मास्किंग इसलिए करना होता है कि जब हम स्प्रे कर रहे होते हैं, जैसे हम यहाँ स्प्रे कर रहे हैं तो कुछ स्प्रे उड़ के थोड़ा सा आगे जाके बैठ जाएगा, तो जो स्प्रे आगे जाके बैठता है तो वो ग्लास में या ट्रिम में ना बैठे, जिससे हमारी गाड़ी में जो ट्रिम और ग्लास लगी हुई है उसके ऊपर कलर हो जाएगा और उसके बाद वो सरफेस खराब हो जाएगा। तो वो सरफेस खराब ना हो, जिसके कारण हमें सारी जगह पर एक प्लास्टिक की मास्किंग करनी होती है, और अगर ग्लास है तो उसमें ग्लास में एक पेपर की मास्किंग करनी होती है।
बेस कोट करने के बाद हम कुछ देर वेट करेंगे, क्योंकि बेस कोट करने के बाद तुरंत ही हम इसमें फाइनल कोट नहीं चढ़ा सकते, because ये हल्का सा गीला रहता है, जिसके कारण अगर हम कोई भी कलर करेंगे तो वो उतना अच्छा फिनिश नहीं आता है। तो इसे हम सूखने तक का इंतज़ार करेंगे जब तक ये ड्राई ना हो जाए, और ड्राई होने के बाद फिर हम इसमें करेंगे एक्चुअल ब्रिलियंट ब्लैक कलर। इसके बाद हम इसमें फाइनली जो हमारा क्लियर कोट होता है, क्लियर कोट को जो इंस्ट्रक्शन दी हुई है मैन्युफैक्चरर की, उस इंस्ट्रक्शन के हिसाब से हार्डनर मिलाकर और क्लियर कोट इस पैनल में करेंगे। इस पैनल में क्लियर कोट करने के बाद जो होने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा शानदार रिजल्ट आने वाला है। आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, इसका रिजल्ट देखने के बाद आप भी जो है खुश हो जाएंगे, आप भी काफ़ी एक्साइटिंग हो जाएंगे।
फाइनली फ्रेंड्स, ये थे कुछ EcoSport के फाइनल शॉट्स जो कि आपके सामने हैं। कैसी लगी वीडियो? अगर अच्छी लगी हो और आपने इस वीडियो का पूरा एंजॉयमेंट किया है, आपको अगर इंटरेस्टिंग लगी है और आप इतनी देर तक हुक हैं, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हम आगे आने वाली हर छोटी से छोटी जानकारी ऑटोमोबाइल सेक्टर की आप तक पहुंचाते रहें। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक अच्छे काम के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।